Good morning class third. Okay बेटा, कल हमने Roman numerals काउंटिंग सीखी थी, मुझे पता है आपको आ गई होगी, ठीक है। अब आपने क्या करना है, यहाँ पे आपकी एक्टिविटी वन है, यहाँ पे आपने प्रैक्टिस करनी है खुद, क्लियर। ये आपका टेस्ट भी हो जाएगा और साथ में पता चल जाएगा कि आपको रोमन काउंटिंग आ गई है या नहीं आ गई, ठीक है। ये सभी आपने खुद करनी है बिना देखे। आपके पेज नंबर थर्टी थ्री पे है रोमन काउंटिंग, यहाँ पे खुद लिखनी है थर्टी नाइन तक। अब नेक्स्ट है आपकी question number two, write the Hindu Arabic numerals. अब आपको ये रोमन में गिवन है, आपने इसको हिंदू अरेबिक में लिखना है। हिंदू अरेबिक में पता है जो हम फर्स्ट क्लास से करते आ रहे हैं, नर्सरी क्लास से करते आ रहे हैं, वन टू थ्री, ओके, उसको क्या बोलते हैं, हिंदू अरेबिक, उसमें हमने लिखना है। सबसे पहले है आपके पास डबल एक्स, आई और वी। हमारे पास है डबल एक्स, आई और वी। डबल एक्स का क्या बोलते हैं, ट्वेंटी प्लस, प्लस का बीच में साइन डाल देंगे क्योंकि प्लस करके ही हमने लिखना है, ऐसे आपको अच्छे से आ जाएगा। आई और वी क्या होता है, आई और वी क्या होता है फोर, और वी और आई क्या होता है सिक्स। मैंने कल आपको बताया था कि आई और वी क्या होता है फोर, वी पहले आई बाद में हो तो वो क्या होता है सिक्स। तो आई और वी क्या हुआ फोर। क्लियर। किसी ने ऐसा नहीं करना कि यहाँ पे आप लोगों ने ten plus ten plus one plus five, अगर ऐसा करते हो, क्योंकि ये भी टेन है, ये भी टेन है, आई क्या हुआ वन और ये क्या हो गया फाइव, तो ये कितना बन जाना है twenty six. Twenty six wrong answer होगा। देखो बच्चे, जब आपका जा रहा होगा तो ये डिसेंडिंग में जाना चाहिए, देखो, लेकिन ये डिसेंडिंग में नहीं हुआ ना, ये बीच में क्या आ गया, छोटी टर्म आ गई। या तो ऐसा होता है ten plus ten plus five plus one, ये दोनों सेम थे, इट्स ओके चलेगा, बट इसके नी-, पीछे जो टर्म्स है वो छोटी होनी चाहिए थी। जैसे फाइव है, बाद में वन होता तो सही होता, लेकिन पहले क्या आ गया वन, बाद में फाइव आया, it mean to say that आप रॉन्ग जा रहे हो। इसको आप दोनों कलेक्टिवली लिखोगे तो आई एंड वी क्या हुआ फोर, ट्वेंटी प्लस फोर कितने हुए twenty four. Clear. X X क्या होते हैं ट्वेंटी, आई और वी क्या होता है फोर, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा twenty four. Next is double X क्या होते हैं ट्वेंटी और अकेला वी क्या होता है फाइव, ट्वेंटी प्लस फाइव कितने हो गए twenty five. It mean to say that B का आंसर क्या आएगा ट्वेंटी फाइव। ओके, नेक्स्ट है B part X double I. X क्या हुआ टेन और डबल आई क्या होता है टू, तो डिसेंडिंग ऑर्डर में पहले बड़ा फिर छोटा, it mean to say that this is your right. Ten plus two कितने हुए ट्वेल्व, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा ट्वेल्व। आप सभी ने ऐसे लिखना है, फिर आपको कभी भी मिस्टेक नहीं होगी, so this is compulsory. Next C part, X triple X है, नेक्स्ट we और आई। ट्रिपल एक्स क्या होता है थर्टी, ट्रिपल एक्स क्या हुआ थर्टी, वी और आई क्या होता है? सिक्स, तो ये थर्टी प्लस सिक्स कितने हो गए? थर्टी सिक्स। या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो, एक्स क्या हुआ? टेन, अगेन एक्स क्या हुआ? टेन, एक्स क्या हुआ? टेन, वी क्या होता है? फाइव, आई क्या होता है? वन। अब इनको प्लस कर लो, ten plus ten twenty, twenty plus ten thirty, thirty plus five thirty five, thirty five plus one thirty six. Answer is same. So आप ऐसे भी कर सकते हैं, बट देखना है कि आपका डिसेंडिंग में जा रहा है। पहले देखो ये तीनों सेम टर्म थी, ठीक है, ये फिर उससे छोटी, फिर लास्ट पे सबसे छोटी, इसका मतलब ये भी आपका सम बिल्कुल सही है। नेक्स्ट ई पार्ट देखिए अपना, ये क्या हुआ? एक्स प्लस डबल एक्स क्या होते हैं? ट्वेंटी, या फिर आप इसको प्लस कर लो, एक्स कितना हुआ? टेन, नेक्स्ट एक्स कितना हुआ? टेन, टेन प्लस टेन कितने हो गए? Twenty. Next is double X क्या होता है? ट्वेंटी। अब ये देखिए, अब ये क्या आई और एक्स है ना, अगर आप ऐसे करते हो कि ये ट्वेंटी है, ये क्या है? वन, और ये है नाइन, तो ये गलत होगा क्योंकि ये तो थर्टी बना देगा फिर, ये गलत है क्योंकि बीच में एक टर्म छोटी आ गई फिर बड़ी हो गई, तो ये गलत है क्योंकि ये डिसेंडिंग में नहीं है। अब देखिए, अब ये एक्स प्लस डबल एक्स कितने हो गए? ट्वेंटी, लेकिन ये क्या होता है? नाइन, आई और एक्स क्या होता है? नाइन, तो यहाँ पे क्या आएगा? ट्वेंटी नाइन, क्योंकि अब देखो डिसेंडिंग में है ना, पहले बड़ा फिर बाद में छोटा, क्लियर। तो ये क्या हो गया? ट्वेंटी नाइन। अगर ऐसे करोगे तो वो गलत होगा, आपने डिसेंडिंग ऑर्डर की तरह ही करना है। Next is triple X and double I. Triple X क्या होता है? This is a thirty and double I क्या होता है? Two. So this is a thirty two. Clear. अगर आप ऐसे करते हो ten plus ten plus ten plus one plus one है डिसेंडिंग ऑर्डर में, ये सेम टर्म हो जाती है, उसका कोई चक्कर नहीं है। इसको प्लस करोगे तब भी थर्टी टू ही बनेगा। इट मीन टू से दोनों तरीके से करोगे दोनों ही ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए, नेक्स्ट है X V triple I. X क्या होता है? टेन, वी क्या होता है? फाइव, एंड ट्रिपल आई क्या हुआ? थ्री। अगेन डिसेंडिंग है, पहले बड़ा फिर छोटा फिर छोटा, इनको प्लस करें तो कितना आएगा? एटीन। अगर आप ऐसे करते हो कि ये टेन है एंड we और ट्रिपल आई क्या होता है? एट, तब भी ठीक है। क्लियर। आपने ये नीचे वाला कुछ नहीं करना, लेकिन ऊपर वाले ज़रूर लिखनी है। Ten plus ten is twenty, twenty plus nine is twenty nine, ten plus five plus three is eighteen. Clear. ऐसे करने हैं आपने, अगर आपको रोमन न्यूमरल में गिवन हो, आपने हिंदू अरेबिक में लिखना हो। क्लियर। अब नेक्स्ट है आपकी रिव्यू एक्सरसाइज। इस चैप्टर की आप रिव्यू एक्सरसाइज भी करोगे।
ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट है पेज नंबर 35 पे review exercise. Compare and use greater than और लेस देन और equals to in each of the following. आपने ग्रेटर देन का साइन जो है लगाना है जो बड़ा होगा। अब ये दोनों आपको किस में गिवन है, Roman numerals में। अगर आप Roman न्यूमरल में करोगे ना तो आप पक्का कंफ्यूज होगे। आप इसके ऊपर एक बार हिंदू अरेबिक काउंटिंग लिख लेना, फिर देखना कि इन दोनों में से कौन बड़ा है और कौन छोटा है। ओके, जैसे कि वी और आई क्या होता है 6, एंड I और वी क्या होता है 4, यही होता है ना। वी और I is 6 and I और we is 4। तो अब इन दोनों में से कौन बड़ा है, 6, तो हमने इसकी तरफ क्या कर देना है, ग्रेटर देन का sign. Clear. Next, double X is 20, double I is 2, तो ये क्या हो गया 22, 22। और ये क्या है, 10 प्लस 2 इज 12। अब 22 बड़ा है या 12, ऑफकोर्स कौन सा बड़ा है, 22। सो ग्रेटर देन का साइन किसकी तरफ करेंगे, 22 की तरफ। ओके, नेक्स्ट है ये क्या है, this is a 30, triple X is 30 and next is also triple X, दोनों क्या है इक्वल्स, तो यहाँ पे किसका साइन आएगा, इक्वल्स टू का। क्लियर, क्योंकि triple X triple X same थे तो यहाँ पे क्या आ गया, इक्वल्स टू का साइन। नेक्स्ट 30, आई और एक्स क्या होते हैं, 9, सो दिस इज 39। अगेन अगर आप 10 प्लस 10 प्लस 10 1 प्लस 10 करोगे तो वो गलत होगा, क्योंकि बीच में कौन सा नंबर आ गया, छोटा, तो ये रॉन्ग है। क्लियर, ये नहीं करना हमने। Next this is a 30 and next is 8, so this is 38। 39 बढ़ाइए 38, कौन सा, 39, सो ग्रेटर देन का साइन किसकी तरफ आएगा, 39 की तरफ। Next this is 20 and next is 4, so ये क्या बन गया, 24। अगेन किसी ने 10 प्लस 10 1 प्लस 5 नहीं लिखना, ये गलत होगा क्योंकि बीच में 1 क्या था, छोटा, सो गलत है। It mean to से दैट इनको ज्वाइंटली लिखेंगे। Next this is a 30 and I और वी क्या होता है, 4, so this is a 34। 24 बढ़ाइए 34, कौन सा बढ़ा है, 34, सो ग्रेटर देन का साइन 34 की तरफ। नेक्स्ट ट्रिपल एक्स क्या हुआ, 30 और आई क्या हुआ, 1, so this is a 31। Next is 10 plus 3 is 13, so 31 बड़ा हुआ या 13, 31, सो 31 की तरफ वेस्ट करना है। क्लियर, ऐसे आपने करने हैं पुट साइन। क्लियर, सो आपकी रिव्यू एक्सरसाइज का फर्स्ट पार्ट डन हो गया है, सेकंड पार्ट कल हम करेंगे। Clear, thank you so much, have a nice day.